मुझे ये बताते हुए बहुत हर्ष हो रहा है कि अब हम रेजोनेंस कोटा को लेकर आ रहे हैं आपके शहर सिरसा में। अब आपके बच्चे को अपने सपने को साकार करने के लिए आपसे दूर नहीं जाना होगा, आपको बस जाना होगा खैरका स्थित आरपी सीनियर सेकेंडरी स्कूल के प्रांगण में, जहां पर रेजोनेंस कोटा की फैकल्टी आपके बच्चे को ट्रेन करेगी भविष्य के डॉक्टर और इंजीनियर बनने में। सभी प्रमुख परीक्षाएं जैसे JEE main, JEE advance, NEET UG, AIIMS, international olympiad, NTSE, KVPY, CA, CS, CMA, CLAT, Resonance ने गुणवत्ता और मात्रा दोनों में अच्छे परिणाम देकर खुद के लिए एक नाम बनाया है। अधिक जानकारी के लिए आप dabwali रोड स्थित RP senior secondary school visit कर सकते हैं या कॉल कर सकते हैं नीचे दिए गए नंबर पर। अब होंगे सपने साकार। धन्यवाद।
नमस्कार, मैं हूं प्रमोद और आप देखना शुरू कर चुके हैं दी Sadaknama डॉट कॉम। इस वक्त मैं मौजूद हूं सिरसा जिले के गांव शेरपुरा में और आज आपको मैं ये स्टोरी दिखाने जा रहा हूं। ये बहुत ही अहम और महत्वपूर्ण है क्योंकि काफ़ी जो किसान हैं, खास करके बागवानी से जुड़े हुए जो किसान हैं, वो anarkikheti के बारे में जानना चाहते हैं क्योंकि अनार को लेकर के, क्योंकि अपना जो सिरसा ज़िला है, मैंने एक वीडियो कई साल पहले है वो शाहपुरिया में किसान है राजवीर सिंवर, उनकी बनाई थी उनके बाग में, और उसके बाद से जो है लगातार फ़ोन भी आ रहे थे। और अब मैं इस वक्त मौजूद हूँ शेरपुरा में, संदीप सिंवर हैं, जाना पहचाना चेहरा है, आप बहुत अच्छे से इनको जानते हैं। इन्होंने चार एकड़ में सुपर भगवा है वो anarkikheti की हुई है। आ, कितना उत्पादन है, क्या-क्या इस अनार में दिक्कतें आती हैं, क्या-क्या इसके फ़ायदे हैं, क्या-क्या नुकसान हैं, उसको लेकर के हम आज तमाम सवालों पर बातचीत करने वाले हैं। तो इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कर दीजिए और ताकि तमाम किसानों तक ये जानकारी है वो पहुंचती रहे। संदीप, पहले तो बहुत बहुत स्वागत है आपका।
आपका भी यहाँ हमारे फार्म पे आने पे आपकी Sadaknama टीम और ख़ासकर प्रमोद भाई का बहुत बहुत स्वागत है यहाँ फार्म पे आने का।
जी धन्यवाद। सर, जो आ, सुपर भगवा जो आपने ये वैरायटी लगाई है, क्या कुछ कहना चाहेंगे आप आ, किसान भाइयों को? आ, आपने चार एकड़ में लगाया, कितना पुराना बाग है, कितना उत्पादन आप अब तक ले चुके हैं? आ, पहले इस पे बात करेंगे, फिर रेट और उसके बाद उन आ, उन मुद्दों पर भी चर्चा करते हैं।
अभी इसको प्रमोद भाई लगभग दो साल आठ महीने हुए हैं फार्म को, और इसमें अभी पहली प्रोडक्शन थी, हालांकि ये लेने का विचार नहीं था, तो ये इसलिए ली कि इसके अंदर कौन-कौन से डिजीज़ आते हैं या कौन-कौन सी इसके अंदर केयर की ज़रूरत होती है, तो थोड़ा खुद भी प्रिपेयर हो जाए इसको लेकर।
जी। जी। हम्म। हम्म। जी।
तो इस बार पहली फ्रूटिंग देखते अच्छी निकली अभी।
अच्छा, तो कितना उत्पादन रहा है प्रति एकड़ के हिसाब से बात करें
हाँ, प्रति एकड़ का अभी चल रहा है, जैसे तुड़ाई चल रही है, तो लास्ट में इसका देखेंगे कुल मिला के इसका ठीक रहेगा।
जी, अगर अंदाजन
अंदाजन इसका तीस से चालीस कुंटल तक का, क्योंकि हमने ये तीसरे हिस्से की फसल रखी है सिर्फ।
अच्छा,
हाँ, तीन हिस्से की तुड़वा दी, क्योंकि प्लांट छोटे हैं अभी और इसमें ग्रोथ के अंदर दिक्कत ना आए।
तो तीन से हम्म, तो इसमें कटिंग वगैरह जो है हर छः महीने बाद की जाती है या फसल को लेकर के कितनी बार कर, की जाती है इसमें? क्योंकि किसान भाई हैं वो ये समझते हैं कि काफ़ी जो है मेहनत का काम है ये।
हम्म, कटिंग का इसका अलग अलग जैसे टाइम जो है ना, पानी का है, कटिंग का है, वो अलग शेड्यूल है। वो हम कुछ एक ग्रुप है उनको फॉलो कर रहे हैं, जैसे महाराष्ट्र के ग्रुप है, तो अभी मेरी उनसे बात हुई है, तो ये हार्वेस्टिंग के बाद वो कटिंग करने आएंगे यहाँ पे।
हम्म, हम्म।
तो थोड़ा सा एक बार नई फसल है तो इसके ऊपर हमें खुद की तरफ से एक्सपेरिमेंट नहीं करना चाहते, क्योंकि वो पहले से काफ़ी पहले से ये फार्मिंग कर रहे हैं, तो उन्हीं को यहाँ से विजिट करवाएंगे।
तो पानी जो है प्रॉपर नहरी पानी है वो भी प्रयोग किया जा सकता है या ट्यूबवेल का पानी है? मिक्स करके मिक्स पानी चल जाता है।
ना ना, मिक्स पानी, मिक्स पानी चलता है इसमें। हाँ, ट्यूबवेल का अकेला नहीं, लेकिन मिक्स करके इसमें कोई दिक्कत नहीं है।
तो इसमें, जो agriculture से जुड़े हुए या बागवानी से जुड़े हुए जो अधिकारी हैं, खास करके सरकारों की हम बात करें, तो उनका रवैया किस तरह का है किसानों के प्रति कि वो जागरूक करने आते हैं, जब इसमें कोई रोग आ जाता है तो बताते हैं कि इस तरह का कीटनाशक प्रयोग करें या कुछ करें, आ, उनका किस तरह का रवैया रहता है?
उनका थोड़ा सा इसके अंदर है ना, जो होना चाहिए था वो नहीं है, क्योंकि ये अपने फार्म का अनार है, ये मार्केट के अंदर अब लगभग ढाई सौ रुपये, दो सौ चालीस तीस बिक रहा है, लेकिन ये अपना जो बाग से जा रहा है वो दो अस्सी रुपये के लगभग जा रहा है।
हम्म, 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 हम्म,
तो जो इसके अंदर कंटेंट है या विटामिन्स हैं, वो एक सरकार के जो नुमाइंदे होते हैं उनका भी दायित्व बनता है कि एक कॉन्फ्रेंस करके टोटल हरियाणा के बागवानी को जो लोग हैं उनके सामने रखें, क्योंकि बहुत से मिथक है जो जैसे लाल रंग और लाल खून, ये पब्लिक का जो माइंड सेट है वो उसी हिसाब से देखते हैं, भाई इसके अंदर थोड़ा सा कम लाल है, इसका ज़्यादा है, तो उस हिसाब से जैसे हमारा फार्म है आज अस्सी जा रहा है, कल को पचास जाएगा, तो वो फार्मर भी क्या करेगा, कब तक देगा वो।
हम्म, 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 हम्म,
और यही चीज़ अगर दूर की जाए तो पब्लिक को भी सस्ते में अनार खाने को मिलेगा, उनको महाराष्ट्र की तरफ नहीं देखना पड़ेगा और घर घर में अनार भी पहुंचेगा।
हम्म,
अब ढाई सौ रुपये नॉर्मल बंदा नहीं खा सकता लेके, तो ये चीज़ें आज तक मेरे ख्याल में सरकार की तरफ से या जो वैज्ञानिक है उनकी तरफ से नहीं की गई है।
हम्म,
जो फॉरेन कंट्री है उनके अंदर जैसे माल्टा एक कंट्री है, उनका अनार बिल्कुल वाइट होता है, वो बाहर से इंपोर्ट नहीं करते कहीं से, सारी पब्लिक वहाँ की वाइट अनार खाती है, क्योंकि उन्होंने क्लियर कर रखी है बहुत सी चीज़ें, भाई इसके अंदर ये ये कंटेंट है, इत-, इसमें इतना खून बनेगा, इसमें ये विटामिन है, विटामिन बी और सी इसके अंदर है।
हम्म, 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 हम्म,
तो ये चीज़ें यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है, यहाँ तो राम भरोसे ही सारी चीज़ें हैं। और यहाँ पे जो बाग लगाने वाले हैं उनकी, उनसे खास अनुरोध मेरा यही रहेगा आपके माध्यम से, क्योंकि काफ़ी फ़ोन भी आते हैं।
हम्म,
तो एक तो ये बागवानी जैसे मैंने बताया अभी राम भरोसे, तो इसके अंदर वैज्ञानिक भी खुद को बनना पड़ेगा, मार्केट का एनालाइज भी खुद को करना पड़ेगा, और कम से कम बंदा ऐसा हो जो यहाँ sirsa के अंदर अनार न बिका तो वो दिल्ली लेके पहुँच जाए, चंडीगढ़ लेके पहुँच जाए, फिर तो है कामयाब।
हम्म, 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 हम्म,
अगर कोई ट्राली के अंदर भर के ये सोचे भी मंडी के अंदर आज रिता के आना है, तो वो इस बाग को ना लगाए, थोड़ा सा प्रिपेयर खुद करनी पड़ेगी, क्योंकि इसके अंदर गवर्नमेंट की तरफ से तो ये भी पता नहीं होगा भी शेरपुरा के अंदर बाग है, अनार का, तो वहाँ से हेल्प का तो ऐसा कुछ मकसद ही नहीं है उनका।
हम्म, अच्छा, यानी मार्केटिंग खुद खुद करनी पड़ती है मार्केटिंग हम्म, हम्म। हम्म।
वो खाली आपको ये कहेंगे भी आप फार्म जमा करा जाओ, आपको सब्सिडी दे देंगे।
अच्छा, सब्सिडी तो कुछ वो चार एकड़ में जो टैंक की मिलती है या कुछ और भी मिलता है इसके अलावा?
तो सब्सिडी तो ना प्लांट की मिलती है।
प्लांट की भी मिलती है।
हाँ, प्लांट की सब्सिडी
हम्म। तो ये आपने ये जो है, ये जो क्योंकि शुरुआती दौर में जो किसान है उनके मन में एक सवाल होता है कि ये जो वैरायटी का नाम उन्होंने देख लिया कि सुपर भगवा है और जो है फल है ये भी जो है फ्रूटिंग है वो भी अच्छी है, जो आपने उत्पादन बताया वो भी काफ़ी हद तक ठीक है, लेकिन जो प्लांट्स हैं वो कहाँ से लें, ये ये एक बड़ा सवाल है।
प्लांट्स का जहाँ तक है, जैसे जैन के टिश्यू कल्चर के प्लांट आते हैं या महाराष्ट्र की कुछ कंपनियां हैं जो यहाँ पे सीधा आपको ट्रांसफ़र करके देती है, उनके अलग अलग रेट होते हैं, किसी का चालीस रुपये, किसी का सत्तर रुपये, तो उनमें कोई दिक्कत नहीं आती है ऐसी कोई।
हम्म। हम्म।
अगर लेकिन प्लांट के अंदर ही जो ये सोचेगा भाई प्लांट नहीं मिल पाएगा, वो फार्म ना लगाएं अनार का, क्योंकि इसमें तो बहुत ज़्यादा आगे चल के इसकी मार्केटिंग करनी है, इसका मंडी के अंदर जाके आपको किस तरह से डील करनी है इसकी, क्योंकि इसकी सेल्फ लाइफ बहुत ज़्यादा है।
हम्म। हम्म।
फार्मर लेके जाता है तो उसको मंडी के अंदर ले जाके रखेगा, अगर उसका नहीं बिका तो वो कहेगा मेरा नहीं बिका।
हम्म। हम्म।
लेकिन मेरी तरफ से खासकर जो अनार के फार्मर हैं उनके लिए एक एक लाइन का ज़रूर यूज़ करें भी हम मैंने बेचा नहीं, क्योंकि इसकी सेल्फ लाइफ है, इसकी डिमांड है।
हम्म।
आप ये क्यों बोलते हुए मैंने बिका नहीं मेरा अनार, ये बोलो मैंने बेचा नहीं इस रेट में।
हम्म। हम्म।
अगर इसकी एक दिन की सेल्फ लाइफ होती तो सोचते भी ये ख़राब हो जाएगा और है।
ठीक है, तो ये ये
तो ये मार्केट का जो खेल है उसके अंदर भी किसान को कुछ ना कुछ एडवांस होना पड़ेगा। ये नहीं भाई मंडी के अंदर गया और इतना आगे ट्राली आ गया, वो चीज़ें नहीं होगी।
मान लो नरमा गवार बाजरे की तरह इसको ना समझे कि जो रेट मिल गया वो ठीक है और जो सस्ता भी देना पड़ गया तो ठीक, क्योंकि इसको आप आ, कितने दिन तक रख सकते हैं इसको?
हाँ हाँ। हाँ हाँ। ना ना।
प्रॉपर वैक्स करने की ज़रूरत नहीं है इसको?
ना ना, इस कोई चीज़ की ज़रूरत नहीं है इसको कम से कम दस दिन तक तो जैसे प्लांट पे ही रख सकते हैं। मान लीजिए आप रेट है और बिल्कुल पक्के तैयार हो गया है, दस पंद्रह दिन तो आप तोड़ो ही ना चाहिए जब अगर आपको रेट नहीं मिल रहा है, वैसे महीने ही ना तोड़ो चाहिए।
हम्म। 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 हम्म।
और तोड़ने के बाद भी दस पंद्रह दिन और आप मार्केट से उठा भी लाओ तो घर पे रखे चाहिए, हिसार ले जाओ, दिल्ली ले जाओ, कोई दिक्कत नहीं है।
यानी कि एक महीना तक इसको रखा जा सकता है।
तो ये जो हाँ, क्योंकि इसमें क्या होता है जो मंडी के अंदर जो कंपटीशन चलता है अलग अलग जो दुकानें होती है उनका, तो मेरा अनार किसी के पास गया, दूसरा किसी के पास जाएगा, तो दूसरा सोचेगा इस मेरा अनार बिके और मेरे को कुछ प्रॉफिट हो और मैं उससे पहले भेजूँ, तो उसके अंदर किसान को लॉस ही लॉस है, वो रेट टूट जाता है उसका ना।
हम्म। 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 हम्म।
वो ये बोल के कहता भाई मेरे को इससे कम नहीं बेचना, मेरा वापस डाल।
हम्म।
तो ये चीज़ें अगर ना होगी, अब जैसे मैं मेरा चार एकड़ का अनार तोड़ के ले जाऊँ ट्राली में डाल के, वहाँ कोई एक एकड़ या दो एकड़ या चार एकड़ वाला बैठा है जिसने दो कुंटल अनार ले रखा है, मैं तीस में बेच के आ जाऊँगा, वो अस्सी नहीं मिलेगा उसको रेट।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये चीज़ें अगर फार्मर खुद थोड़ा एडवांस नहीं होगा तो ये चीज़ें अभी दिखते हैं जैसे है, जो गवर्नमेंट की तरफ से इसमें कुछ भी ऐसा नहीं है अभी हेल्प की जाएगी या और कुछ है, तो विजिट खुद ही करना पड़ेगा सारा का सारा।
ये खुद ही करना पड़ेगा सब कुछ। जी, एक इसमें जो बड़ा स- ये भी सवाल है क्योंकि अ, जब ये जो इलाका है ये बालू मिट्टी का इलाका है, बालू रेत में भी जो है अब अनार, ये एक सपना था किसानों का कि ये हो पाएगा।
हम्म हम्म हम्म।
पहले माइंडसेट ये था कि ये महाराष्ट्र में होता है या साउथ में होता है, यहाँ पे जो है एक सपना था जो किसानों ने कर दिखाया, क्योंकि मेहनत से सब कुछ जो है वो संभव है।
हम्म
लेकिन अ, इसमें ड्रिप इरिगेशन ज़्यादा बेहतर है, ये मानते हैं आप? प्रॉपर तरीके से जो न्यूट्रिएंट्स है जो पौधे को जो जाया अ, मान लो दिया जाता है, वो ड्रिप इरिगेशन के अलावा अगर सीधी सिंचाई करें अ, तो पॉसिबल नहीं है।
हम्म हम्म हम्म। ना पॉसिबल नहीं होता, क्योंकि इसमें एक चीज़ और है, आपने ठीक पूछा है, कुछ फार्मरों के ये है भाई ये कम पानी की खेती है, तो इसमें भी मैं थोड़ा क्लियर कर दूं, ये पौधा जैसे पानी अगर आप एक साल नहीं दोगे तो खड़ा रहेगा, दिक्कत नहीं होगी, लेकिन इसका पानी का शेड्यूल है, उस शेड्यूल के अंदर अगर पानी नहीं दिया तो अनार नहीं लगेगा इसके।
जी। जी। हम्म। हम्म।
वो शेड्यूल फॉलो करेगा, अ, करना पड़ेगा, और जो शेड्यूल है वो तभी फॉलो हो पाएगा जब आपके पास ड्रिप है, क्योंकि उसमें जो माइक्रो न्यूट्रिएंट है या एनपीके वगैरह है वो जो प्लांट को देने हैं जो टाइम फिक्स टाइम के ऊपर, अगर वो पौधे तक न पहुंचा पाए तो अनार फटेगा या कलर नहीं लेगा या फिर उसमें डिजीज़ आएंगे, इस तरह की दिक्कतें होगी।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये लाइन भी अगर क्लियर कर लें भी अनार बगैर पानी की खेती है या पानी इसमें पानी चाहिएगा, और जो टाइम है उसके अंदर तो बिल्कुल प्रॉपर चाहिएगा, जैसे एक दिन दो दिन छोड़ के है फिर वो है ड्रिप इरिगेशन से।
चाहिए और ड्रिप इरिगेशन जी।
तो ये चीज़ें थोड़ी सी। अरे एक और है इसके अंदर, जैसे कुछ फार्मर हैं जो पहले साल लगाते हैं उसकी केयर नहीं करते और फल लगता है बढ़िया, तो उसमें क्या होता है कि अपने जो ज़मीन के अंदर माइक्रो न्यूट्रिएंट्स है वो पौधा ऑब्जर्व करके और फल दे देता है, अगले साल उसमें कुछ नहीं आता क्योंकि वो नीचे था वो तो उठा लिया, तो उसके बाद में वो पाड़ने की तरफ या बाग का विचार करने लगता है भी इस बार आया नहीं या और है।
जी। हम्म। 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 हम्म।
तो ये थोड़ा सा केयरफुली, क्योंकि ये थोड़ा महंगा फ्रूट है और इसकी केयर भी उसी हिसाब की चाहिए होती है, तो जो महाराष्ट्र के कुछ ग्रुप हैं उनसे हेल्प ले सकते हैं, बिट्टी गोरे है या जैसे सोइल चार्जिंग वाला है या जो भी है, और ज़्यादा इसको ओवर खर्चा करने वाला नहीं है ये, प्रॉपर खर्चा चाहिए लेकिन ओवर खर्चा ना हो, ये दोनों चीज़ें हैं।
हम्म। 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 जी। कोई और सवाल अगर किसानों को कोई बात कहना चाहें जो छूट गई हो हमारे से, अ, वो आप बताना चाहें।
हम्म। इसमें दो तीन चीज़ें हैं। एक तो जैसे बागवानी का है, बागवानी का एक तो क्लाइमेट के हिसाब से जो सूटेबल है, जैसे अपने अनार, माल्टा, अमरूद, इन चीज़ों के लिए क्लाइमेट सूट करता है।
हम्म। हम्म।
दूसरा जो अनार की तरफ जो फार्मर कुछ लगा रखा है, कुछ लगाने का विचार कर रहे हैं, तो इसका थोड़ी सी इसकी नॉलेज, जैसे सोलापुर यूनिवर्सिटी है तो उसके जो अनार की जो वैरायटियाँ होती है उनके ऊपर जो लिखे हुए होते हैं उनके, उनको भी ज़रूर स्टडी कर लें, क्योंकि वो वैज्ञानिकों की जो स्टडी होती है उसको भी साथ के साथ स्टडी करते रहे तो माइंड के अंदर ये क्लियर रहता है भी ये बीमारी है, इसका ये इलाज है।
हम्म। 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 हम्म।
जो यूट्यूब के अंदर कुछ एक कंटेंट आते हैं, जैसे मैं मानता हूँ लगभग अस्सी परसेंट फेक है वो, और यहाँ के लोकल जो फार्मर है वो यूट्यूब वही देख पाते हैं और नॉलेज भी उसी के माध्यम से लेने की कोशिश करते हैं, अभी अकेला गोबर गिरा और बहुत सारा अनार हो गया, ये चीज़ें नहीं है।
हम्म। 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 हम्म।
तो अनार की जैसे सोलापुर यूनिवर्सिटी है तो उसकी जो वैरायटी लगा रहे हैं उसके ऊपर उन्होंने क्या बोल रखा है, इसका क्या साइज़ होगा, कौन सा कलर होगा, कोई डिजीज़ आएगी तो इसमें कौन सा स्प्रे करना होगा, या भी उनकी प्रॉपर जो चलता रहता है उसका वो स्टडी भी उस पर, तो वो चीज़ ज़रूर उसके ऊपर स्टडी करें।
जी, धन्यवाद।
ठीक।
तो ये थे हमारे साथ किसान संदीप सिंवर, जिन्होंने सुपर भगवा है वो अनार लगाया हुआ है। और मैं आपको दिखा दिखा रहा हूँ कि किस तरह से इस पौधे ने जो है फ्रूट है वो, यानी क्योंकि जो उत्पादन की बात है वो बिल्कुल सही है कि उत्पादन है वो उम्मीद से कहीं बेहतर है। इसके साथ साथ जो रेट की बात है, क्योंकि महंगा फ्रूट है और रेट आपको वैसे अनार मार्केट में 240 से लेकर के 300 रुपये तक मिलेगा, लेकिन यहाँ पे जो किसान की फसल है वो 80 रुपये प्रति किलो के हिसाब से ही बिक रही है।
अब जैसे इस तरह का ये है, जैसे अनार, ये अनार के ऊपर ये ब्लैक स्पॉट आए हुए हैं, ये ना तो कोई डिजीज़ है और ना ही इसके अंदर कोई ऐसा कुछ है भी ये ख़राब हो गया और है।
जी। जी। हम्म।
यहाँ पे पत्तों की संख्या कम है पौधे के ऊपर, तो ये सनबर्न है ये।
जी। अच्छा, सनबर्न है।
तो यही अगर कोई फर्टिलाइज़र कंपनी का आएगा और आएगा तो वो किसान को चूर के चला जाएगा, बोलेगा ये बीमारी आ गई यहाँ।
तो वो ये कह देगा ये बीमारी आ गई है।
तो ये चीज़ें यूनिवर्सिटी से ही आपको पता लगेगी भाई क्या चीज़ें होती है। अब जैसे नीचे वाला अनार दिखाओ, ये इसमें कुछ भी नहीं है ऐसा, इसमें धूप नहीं लगी।
हम्म। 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 जहाँ पत्तों का प्रभाव है वहाँ ठीक रहता है, जहाँ नहीं है।
जो हाँ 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 क्योंकि छोटा है प्लांट ना, पत्ते कम है इसमें, इस करके।
तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को आप शेयर जरूर कर दीजिए और कमेंट सेक्शन में आप अपनी राय जरूर दीजिए। अगर कोई सवाल है तो हमें लिख भेजिए ताकि अगली वीडियो पर उस सवाल पर भी चर्चा की जा सके। बहुत बहुत शुक्रिया।